सो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में। दोस्तों मैं गोविंद जायसवाल। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है बायोगैस संयंत्र। दोस्तों इस चीज़ को समझने से पहले यहाँ पर हम जान लेते हैं कि बायोगैस होता क्या है। दोस्तों बायोगैस एक प्रकार का ईंधन होता है जो गोबर, फसलों के कटने के पश्चात बचे अपशिष्ट पदार्थ, सब्जियों के अपशिष्ट पदार्थ, मल को ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में अपघटित कराने पर प्राप्त होता है। तो ये हमारा हो गया बायोगैस और इसका उपयोग हम ईंधन के रूप में कर लेते हैं। अब हम यहाँ पर बात करते हैं बायोगैस संयंत्र के बारे में। दोस्तों बायोगैस संयंत्र को समझने के लिए हम यहाँ पर एक चित्र ड्रा कर देते हैं जो कि यहाँ पर ये रहा, और ये हमारा है एक बायोगैस संयंत्र का पूरा चित्र। अब हम इस चित्र के माध्यम से सारी चीज़ों को समझते हैं। दोस्तों ये जो बायोगैस संयंत्र होता है ये एक गुंबदाकार आकृति की होती है और ये ईंटों से बनी हुई होती है। अब हम यहाँ पर एक एक पार्ट पर इसके बात करते हैं। दोस्तों यहाँ पर ये जो आपको एक टंकी नुमा दिख रहा है ये हमारा कहलाता है मिश्रण टंकी, और इस मिश्रण टंकी में हम जो गोबर होता है या फिर मल होता है या फिर फसलों के अपशिष्ट पदार्थ होते हैं इनको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं। जो सब्जियों के अपशिष्ट पदार्थ होते हैं इनको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं और पानी में मिलाकर एक घोल बना लेते हैं, और इस घोल को हम बोलते हैं करदम या स्लेरी, और इस चीज़ को हम इस मिश्रण टंकी में डालते हैं। अब जब हम इस करदम या स्लेरी को इस मिश्रण टंकी में डालते हैं तो ये यहाँ पर आकर इस डाइजेस्टर में यहाँ पर एकत्रित होता है। यहाँ पर ये जो आप टंकी नुमा भाग देख रहे हैं ये हमारा होता है डाइजेस्टर। यहाँ पर ये आकर यहाँ पर एकत्रित हो जाते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है कि ये जो डाइजेस्टर होता है यहाँ पर ऑक्सीजन अनुपस्थित होते हैं, यानी कि यहाँ पर ऑक्सीजन की मात्रा नहीं पाई जाती है। तो यहाँ पर जब ये हमारे करदम और स्लेरी पूर्ण रूप से भर जाते हैं और ऊपर यहाँ पर क्या होता है, डाइजेस्टर के जस्ट ऊपर एक टंकी नुमा होता है, यानी कि यहाँ पर ये जो हमारी करदम और स्लेरी आती है इसको हम हाफ भरते हैं, तो इसके जस्ट ऊपर हमारा जो भाग बचता है ये हमारा होता है गैस टंकी। अब क्या होता है कि ये जो हमारा करदम या स्लेरी, यानी कि कहने का मतलब है जो अभी हमने गोबर या अपशिष्ट पदार्थ को यहाँ पर पानी में घोल मिलाकर जो डाला, इसकी बात कर रहे हैं। जब ये हमारा सड़ना स्टार्ट होता है, चूँकि यहाँ पर ऑक्सीजन की मात्रा होती नहीं है, और जब यहाँ पर ये सड़ना स्टार्ट होता है तो यहाँ से गैस निकलती है और ये गैस हमारी इस गैस टंकी में एकत्रित होती रहती है। और इस गैस की एक खासियत होती है कि इसमें 75% मीथेन गैस होती है। अब यहाँ पर क्या होता है कि जब ये कुछ दिनों में जो हमारी ये करदम या स्लेरी होती है ये सड़ती है और ज़्यादा मात्रा में ये जो हमारी गैस टंकी है इसमें गैस यहाँ पर भर जाती है, तो इसी के जस्ट ऊपर एक यहाँ पर पाइप लगा होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा एक पाइप है। इस पाइप के सहारे से यहाँ पर जो हमारा ये गैस होता है इसको हम बाहर निकालते हैं और इसका यूज हम ईंधन के रूप में कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि जो अभी मान लेते हैं कि एक बार हमने कर्दम या स्लरी यानी कि जो गोबर अपशिष्ट पदार्थ को मिलाकर पानी में जो डालते हैं इस टंकी में, इस चीज़ को डालते हैं तो ये कुछ दिनों तक इसमें सड़ता है, अपघटित होता है और इस जब ये अपघटित होता है तो इनसे गैस निकलती है और धीरे-धीरे जब ये पूर्ण रूप से अपघटित हो जाता है तो इनसे गैस का निकलना कम हो जाता है। तब हम क्या करते हैं कि जो अब बचा होता है इस डाइजेस्टर में, इस चीज़ को हम यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं इस निर्गत द्वार द्वारा। और जब हम इस चीज़ को बाहर निकालते हैं तो ये हमारा कार्य कर जाता है उर्वरक यानी कि खाद के रूप में, क्योंकि इसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा होती है। तो इस चीज़ को जब हम खेतों में यूज करते हैं तो ये हमारा उर्वरक का काम कर जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये जो हमारा बायोगैस संयंत्र होता है ये कार्य करता है, यानी कि बारी बारी से हम इसमें कर्दम और स्लेरी को डालते हैं, कुछ दिनों तक ये सड़ता है, इससे मीथेन गैस या फिर जो गैस टंकी में गैस निकलते हैं वो निकलते हैं और इनका यूज हम ईंधन में करते हैं। उसके बाद में ये जो हमारा कर्दम या स्लेरी है ये अपघटित हो जाता है, तो इस चीज़ को हम निकाल लेते हैं और इसको खाद के रूप में यूज कर लेते हैं। तो इस प्रकार से हमारा ये पूरा बायोगैस संयंत्र कार्य करता है। तो अब हम बात करते हैं बायोगैस संयंत्र की विशेषताओं के बारे में। अब दोस्तों अगर हम इसकी पहली विशेषता के बारे में बात करें तो इसके जलने से धुआं उत्पन्न नहीं होता, जिसके कारण वायु प्रदूषण नहीं होती। कहने का मतलब है कि ये जो हमारा बायोगैस संयंत्र होता है इसमें से जो गैस निकलती है इसमें हमारा पचहत्तर परसेंट मीथेन गैस होता है। तो क्या होता है कि जब मीथेन गैस जलती है तो इससे कोई प्रदूषण यानी कि जो धुआं होता है ये नहीं निकलता। तो इस प्रकार से कोई वायु प्रदूषण इससे नहीं होती है। उसके बाद में अगर इसके दूसरी विशेषता के बारे में बात करें तो इसका उपयोग करना सरल होता है तथा इससे कोई अवशेष नहीं निकलते। तो ये हमारा हो गया इस बायोगैस संयंत्र की दूसरी विशेषता। अब हम बात करते हैं इसकी तीसरी विशेषता के बारे में। दोस्तों बायोगैस संयंत्र से प्राप्त अपघटित पदार्थ में फास्फोरस तथा नाइट्रोजन की मात्रा होती है, जिसका उपयोग हम खेतों में उर्वरक के रूप में कर लेते हैं। तो दोस्तों ये रहा हमारा बायोगैस की विशेषताएं। अब हम बात करते हैं बायोगैस के उपयोग के बारे में। दोस्तों अगर हम इसके उपयोग के बारे में बात करें तो इसका उपयोग घरों में ईंधन के रूप में किया जाता है, इंजन चक्कियां चलाने के लिए किया जाता है या फिर विद्युत उत्पादन के क्षेत्र में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये रहा हमारा आज का वीडियो बायोगैस संयंत्र। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों यदि आप नए हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर प्रेस कर लीजिए बेल आइकन को, जिससे कि आपको नए वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो दोस्तों बस यहीं पर दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।